Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE prelims के लिए art and culture की हमने जो सीरीज शुरू करी है उसमें Indian Paintings में आज हमें पढ़ना है Miniature Paintings, राइट। सो इससे पहले Indian Paintings में हमने प्री हिस्टोरिक पेंटिंग्स और म्यूरल पेंटिंग्स टॉपिक को कवर किया। आज हम पढ़ेंगे Miniature Paintings, राइट। फिर उसके बाद हम जो, अ, राजपूताना पेंटिंग्स हैं या पहाड़ी स्कूल ऑफ पेंटिंग्स हैं या अन्य रीजनल स्कूल ऑफ पेंटिंग्स हैं उनको कवर करेंगे, ठीक है। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा जिन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस को कवर नहीं किया है, यानी कि एंशिएंट की सीरीज जिन्होंने कवर नहीं करी, मेडिवल की सीरीज कवर नहीं करी, मॉडर्न के अभी तक के टॉपिक नहीं देखे, उसके अलावा कल्चर में जो अभी आ-, इंडियन आर्किटेक्चर टॉपिक मैं पूरा करा चुका हूँ, तो उन सभी सेशंस को थॉरली फॉलो करने का काम आप लोगों का है। सो मेक श्योर कि आप थॉरली फॉलो करें उन सेशंस को। उन सेशंस में मैंने जो सवाल पूछे हैं उनके जवाब मुझे कमेंट में ज़रूर दें और अपना फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड करें आपको ये सेशंस जैसे भी लगते हैं। उसके अलावा इन सभी सेशंस के पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेंगे? मेरे Telegram Channel Chauhan underscore sir underscore history. सभी Special Classes जो कि लाइव होती है उनके लिंक्स आपको Telegram Channel से मिलेंगे। उन Special Classes में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज खत्म कर चुके हैं और अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज कवर कर रहे हैं। उसके अलावा अगर आपका कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं अपनी कंसर्न को, ऑलराइट। उसके अलावा अपने घर के कंफर्ट में बैठकर आप UPSC CSE के लिए अगर प्रिपेयर करना चाहते हैं तो Unacademy लेकर आया है आपके लिए Subscription plans plus and iconic, जिसमें daily live classes, structured courses, unlimited access to the content and live test and quizzes जो है वो फीचर है प्लस प्लान का। लेकिन आइकॉनिक में आपको ऑब्वियसली ज़्यादा फीचर मिलते हैं, जैसे कि personal guidance, test analysis, expert guideline, study material, study planner. उसके अलावा अगर आप 10% डिस्काउंट चाहते हैं तो आप कोड यूज़ करेंगे मेरा Chauhan sir history. इंडिया के top educators से आपको पढ़ने का मौका मिलता है अगर आप सब्सक्राइब करते हैं Unacademy के प्लस या आइकॉनिक प्लान्स को। उसके अलावा अगर आप अगर आप सोच रहे हैं कि एक साल का Subscription लें ताकि थॉरली प्रिपेयर करें, so this is the right time. 26 मई से पहले पहले ऑफर वैलिड है, जीएस प्लस ऑप्शनल और आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल, जिसमें आपको एक साल और दो साल के लिए बहुत बेहतरीन प्राइजेस में आपको Subscription मिल जाएगा। मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें और कोड यूज करें मेरा Chauhan underscore sir underscore history. उसके अलावा weekly one on one personal mentoring बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है Unacademy द्वारा। इस लिंक पर जाइएगा, सारी फर्दर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपको। उसके अलावा एक ईयर के बैचेस, दो ईयर के बैचेस, एनसीईआरटी बैचेस शुरू हो चुके हैं। So this is the right time to subscribe to Unacademy. उसके अलावा लोन फॉर UPSC एक बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है जिसमें कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं है, कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा, कोई हिडन चार्ज नहीं होगा, बहुत ही जल्दी अप्रूवल, बहुत ही मिनिमल सा पेपर वर्क, बहुत फ्लेक्सिबल टेन्योर। ये लिंक अवेलेबल है हर नई वीडियो के नीचे, लिंक एक्सेस कीजिए और पूरा जो है वो लोन का प्रोसीजर एक बार चेकआउट कीजिएगा आप। उसके अलावा test series rise world affair Unacademy pathfinder available है। अनलॉक करने के लिए कोड यूज़ करें चौहान सर हिस्ट्री। उसके अलावा Unacademy combat scholarship test Hindi और इंग्लिश में अवेलेबल है। Android एप्लीकेशन पर एनरोल करने के लिए मेरा कोड यूज़ करें, टॉप रैंकर्स को स्कॉलरशिप मिलती है। ठीक है, so let us start today's topic. आज हम पढ़ने जा रहे हैं Miniature Painting को। सो, अभी तक पेंटिंग्स में हमने देखा प्री हिस्टोरिक पेंटिंग, यानी कि बिल्कुल शुरुआत में इंसान ने किस तरह अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करने के लिए पेंटिंग का सहारा लिया। फिर उसके बाद हमने प्री हिस्टोरिक पेंटिंग के बाद देखा mural painting. So ancient time से इंडिया में म्यूराल पेंटिंग्स जो है वो बनती आई है, यानी दीवारों पर किसी भी फिक्स्ड स्ट्रक्चर पर अगर पेंटिंग बनाई जा रही है so that's a mural painting. ठीक है, लेकिन आज हम समझने की कोशिश करेंगे Miniature Painting को, और मिडिवल टाइम्स की Miniature Paintings को आज हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो Miniature Painting का पहले हम एग्जाम पहले बेसिक डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है। Miniature paintings are beautiful handmade paintings which are quite colourful but small in size. So as the name suggest, miniature small paintings है। ठीक है, और म्यूरल और मिनिएचर में बेसिक डिफरेंस ये है कि इट इज नॉट नेसेसरी कि Miniature Painting दीवार पर बनी हो, किसी कागज पर, किसी कपड़े पर भी, या किसी पाम लीफ पर जो है वो पेंटिंग जो बनी है, राइट। और अगर वो स्मॉल हाईली डिटेल्ड लेकिन स्मॉल, मतलब स्मॉल इन साइज अगर वो पेंटिंग है तो उसे आप Miniature Painting कहेंगे। ठीक है, the highlight of these paintings is intricate and delicate brushwork which lends them a unique identity. तो बहुत हाईली डिटेल्ड पेंटिंग्स आपको ये देखने को मिलेंगी। द कलर, जो कलर्स यूज किए जाते हैं वो मोस्टली हैंडमेड होता है, तो हम ये प्री हिस्टोरिक टाइम से देखते आ रहे हैं। Red ochre, black, white, blue, green, ये सब नेचुरली अवेलेबल कलर्स हैं। लेकिन उसके अलावा और बहुत सारे कलर जो है वो वेजिटेबल्स से, प्रेशियस स्टोन से, मिनरल से जो है वो एक्सट्रैक्ट करने का तरीका ओवर द पीरियड इंसान ने उन्हें डेवलप कर लिया, right. From minerals, vegetables, precious stones, indigo, conch shells, pure gold और सिल्वर तक का इस्तेमाल किया जाता है पेंटिंग में। कलर करने के लिए गोल्ड तक का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, खैर the most common of them of the mini most common theme of the miniature painting of India comprises of ragas, that is the musical chords of Indian mus-, classical music. अब देखिए यहां पर आपको Miniature Painting हम मिडिवल टाइम्स की देख रहे हैं ना। सो मिडिवल टाइम्स में बड़ी शक्तियां कौन-कौन थे, तो जो राजपूत हैं उनसे आप शुरू कर देंगे। ठीक है, राजपूतों के अलावा दिल्ली सुल्तान, मुगल्स, ठीक है, और दक्कन के सुल्तान।
तीन ये शक्तियां हैं ना, राजपूत हैं, दिल्ली सुल्तान है, मुगल हैं, दक्कन के सुल्तान हैं, और बहुत सारी प्रोविंशियल शक्तियां हैं जैसे अवध है, बंगाल, हैदराबाद, ये सारी प्रोविंशियल शक्तियां। तो हम देखेंगे कि इन लोगों ने जो है वो क्या-क्या, कैसी कैसी Miniature Paintings बनवाई, ठीक है। लेकिन अगर आप राजपूतों की बात करें या जितने भी हिंदू स्कूल आपको देखने को मिलेंगे, उनकी कॉमन थीम होती है रागों से रिलेटेड। तो जितने भी म्यूजिकल राग हैं उनको पेंटिंग में डिपिक्ट करने की कोशिश जो है वो इन Miniature Paintings में की जाती है। लेकिन अगर आप मुगल और दक्कनी स्कूल या राजपूत या उड़ीसा स्कूल को देखेंगे तो उसके अलावा आपको जो कोर्ट में होने वाली जितनी घटनाएं हैं, क्योंकि ये Miniature Painting जो है वो किसी आम कलाकार के बनाने की बस का नहीं है। ये Miniature Painting कोई ऐसा ही कलाकार बना सकता है जिसको पैट्रोनेज मिली हुई हो, राइट, जिसके पास राइट टूल्स, राइट मतलब उसके पास पूरा जो है वो सारे रिसोर्सेज हो। और ऐसी सिचुएशन बन सकती है जब किसी आर्टिस्ट को कोई बड़ा, बड़ी डायनेस्टी या बड़ा कोई एम्परर जो है वो पैट्रोनाइज करे। तो बड़ी डायनेस्टीज, बड़े एम्परर जैसे नहीं, जैसे कि मुगल एम्परर्स हो गए, दक्कन सुल्तान के एम्परर्स हो गए, ठीक है, बंगाल के एम्परर्स हो गए, इन राजाओं ने आर्टिस्ट को पैट्रोनाइज किया है और बदले में इन आर्टिस्ट ने इन राजाओं की बढ़ाई में बहुत सारी जो है वो पेंटिंग्स प्रिपेयर करी हैं। सो दैट मीन्स कोर्ट से रिलेटेड पेंटिंग, राजाओं महाराजाओं के, किंग्स, एम्परर, शाह बादशाहों के, सुल्तानों के कोर्ट्स में क्या-क्या घटनाएं हो रही हैं, ठीक है, उनको डिपिक्ट किया गया इन पेंटिंग से। The different school of miniature painting in India include Pal, the Mughal, Deccani, Rajput, Odisha. तो Miniature Painting के ये बेसिक जो है वो स्कूल्स हैं। पाल यानी कि बंगाल से, मुगल्स, ठीक है, उसके अलावा डेक्कनी, डेक्कनी में आपके अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा, हैदराबाद और उसके बाद राजपूत और उड़ीसा। तो राजपूत और उड़ीसा तो हम अगले सेशन में देखेंगे, ठीक है। आज हम पाल, मुगल और डेक्कनी स्कूल ऑफ Miniature Paintings को देखने जा रहे हैं, राइट। सो ध्यान रखिएगा, अगर शासकों ने पैट्रोनाइज किया तो शासकों के जीवन से, मतलब रॉयल फैमिली के जीवन के अराउंड जो है वो Miniature Paintings हमें देखने को मिलती हैं, राइट। तो सबसे पहले शुरू करते हैं पाल स्कूल। अब पाल शासकों के बारे में आप जानते हैं कि दे पैट्रोनाइज्ड बुद्धिज्म, दैट मीन्स इनकी जो Miniature Painting होगी वो मोस्टली बुद्धिज्म या जैन टेक्स्ट के अराउंड जो है वो रिवॉल्व कर रही होंगी, right. The earliest example of miniature painting in India exists in form of illustration to religious texts on Buddhism executed under the Palas of Eastern India and Jain texts executed in Western India during the 11th and 12th century. सब सो जैन और बुद्धिस्ट हमें सबसे पहले, बुद्धिस्ट और जैन हमें सबसे पहले Miniature Painting देखने को मिल रहे हैं।
अब ध्यान दीजिएगा कि म्यूराल पेंटिंग भी सबसे पहले हमें बुद्धिस्ट देखने को मिली थी अजंता से, और Miniature Painting भी हमें सबसे पहले पाल स्कूल की ही देखने को मिल रही है, और Miniature Painting पाल स्कूल की हमें सबसे पहले बुद्धिस्ट की ही देखते, देखने को मिल रही है, राइट। सो इस तरह देखें तो जैन जो है वो गुजरात साइड आ गए, ठीक है, और बुद्धिस्ट जो है वो बंगाल साइड पैट्रोनाइज्ड हैं। तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश के एरिया में जहां पर जैन मंदिर भी बहुत सारे हमें देखने को मिलते हैं इसी सेम पीरियड के इलेवन टू ट्वेल्थ सेंचुरी के, वहां पर हमें जैन मिनिएचर देखने को मिलता है। और यही नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ में पाल शासक और फिर सब्सिक्वेंटली सेन शासक एक्टिव रहे बंगाल के रीजन में, उस समय के हमें बुद्धिस्ट Miniature Painting देखने को मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट इस तरह की देखिए बुद्धिस्ट Miniature Painting, तो ये मैन्युस्क्रिप्ट है, इन मैन्युस्क्रिप्ट में ये बुद्धिस्ट जो है वो Miniature Paintings हैं, ठीक है। ये बुद्धिस्ट माइथोलॉजी से रिलेटेड Miniature Paintings हैं मोस्टली, ठीक है। तारा और बुद्ध को डिपिक्ट किया गया है। सो ये सारी जो है वो बुद्धिस्ट Miniature Paintings हैं। ये नौ Miniature Paintings हैं, एक ही मैन्युस्क्रिप्ट में से हैं ये सारी, ठीक है। The Buddhist monasteries Mahavihara of Nalanda, Odant, Odantapuri, Vikramshila and Somrupa were great center of Buddhist learning and art. A large number of manuscripts on palm leaf relating to Buddhist themes were written and illustrated with the images of Buddhist deities at these centers, which also had workshops of casting of bronze images. So, जैसी ब्रॉन्ज इमेजेस हमें देखने को मिली हैं, अब पाल शासकों ने वज्रयान सेक्ट ऑफ बुद्धिज्म को जो है वो, वैसे महायान और फिर महायान के बाद वज्रयान जो है वो ज्यादा फेमस हुआ बंगाल वाले रीजन में, ठीक है। तो व-, पा-, महायान से रिलेटेड जो बुद्ध के रूप हैं या फिर उसके बाद वज्रयान से रिलेटेड जो बुद्ध के रूप हैं, ठीक है, उनकी हमें ये इलस्ट्रेशंस देखने को मिलती हैं इस तरह मैन्युस्क्रिप्ट्स में, ठीक है। सो ये सबसे पहली Miniature Painting है, देख रहे हैं बिल्कुल छोटी छोटी पेंटिंग्स। अब मैन्युस्क्रिप्ट आप देखेंगे तो ये ज़्यादा कुछ बड़ी नहीं होती, छोटे से होंगे, right. The students and pilgrims from all over Southeast Asia gathered there for education and religious instruction. Pal painting is characterized by sinuous lines and subdued tones of color. It is a naturalistic style which resembles the ideal forms of contemporary bronze and stone sculptures and reflects some of some feeling of classical art of Ajanta. So देखिए ये ना हमारे GS1 के लिए हो गया पॉइंट्स कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ठीक है। प्री में कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बहुत कम पॉइंट। प्री के लिए पॉइंट क्या है कि Pala school of miniature art है। थीम क्या है Pala school of miniature art की? बुद्धिज्म, ठीक है। और बुद्धिज्म में भी स्ट्रांग कौन सा, तो वज्रयान आपको ज्यादा स्ट्रांग देखने को मिलेगा। ये कहाँ देखने को मिले, तो ये बुद्धिज्म से रिलेटेड जो है वो मैन्युस्क्रिप्ट्स में हमें देखने को मिलते हैं। तो इस तरह के जो पॉइंट्स हैं ये प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए जीएस वन के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है, कि साइनुअस लाइन, साइनुअस लाइन क्या होती है, ये जो साइनोसोडल जो लाइंस होती है ना, ठीक है, इनको साइनुअस लाइंस कहा जाता है। तो आपको देखिए ये जो है इस तरह की जो मतलब कर्व्ड लाइंस आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, इनको साइनुअस लाइंस कहा जाता है, राइट। कर्व्ड लाइंस आपको बहुत सारी कर्व्ड लाइंस देखने को मिलेंगी। तो और सेंट्रलिटी एक थीम है यहाँ पर, ठीक है, तो वो सेंट्रलिटी आपको अजंता में भी हर एक सीन में एक सेंट्रल कोई ना कोई जो है वो इमेज होगी, ठीक है। तो सेंट्रल इमेज में जो है वो आपको तारा देखने को मिलेंगे, ठीक है, सेंट्रल इमेज में आपको बुद्ध देखने को मिलेंगे। तो ये अजंता से चला आ रहा है ना, अजंता की कैरेक्टरिस्टिक थी ना कि एक कोई एक सेंट्रलिटी रहेगी उसमें, राइट, कोई एक सेंट्रल कैरेक्टर रहेगा, उसके अराउंड पूरा सीन होगा, ठीक। तो ये अजंता वाला कैरेक्टर जो है वो हमें यहाँ भी देखने को मिल रहा है। खैर जब हम जी एस वन में जाएंगे तो डिटेल में स्टडी करेंगे इन्हें, तो वहां पर जी एस वन और ऑप्शनल से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं ना, उधर हम पाला मिनिएचर को डिटेल में स्टडी करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो बेसिक सवाल मैंने आपको बताया, बुद्धिज्म से वज्रयान से रिलेटेड मैनुस्क्रिप्ट से निकलते हैं, ठीक है। The Pala art came to sudden end after the destruction of Buddhist monasteries. Pala art खत्म कब हुई? जब खलजियों ने बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज को तबाह किया, दिल्ली सुल्तानों ने या मुस्लिम्स कह लीजिए, right. At hands of Muslim invaders in the first half of 13th century, the surviving example of Pala illustrated manuscript mostly belong to Vajrayana school of Buddhism. इस तरह के सवाल। डिस्ट्रॉय किसने किए? खलजियों ने जब बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज को तोड़ा है, वहां पर मैक्सिमम जो है वो जला दिए गए हैं मैनुस्क्रिप्ट, जो बचे हैं वो वज्रयान के बचे हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएगा आपका Mughal school of miniature painting क्या है। पहला, Mughal paintings are generally confined to miniatures. Mughal painting mostly miniature है, क्योंकि मुगल पेंटिंग आपकी हुमायूं से शुरू होगी और हुमायूं अपने साथ लेकर आया फारसियों को, और Miniature Painting जो मुस्लिम Miniature Painting है वो फारसी खासतौर पे सफाविदों के साथ जो है वो मतलब डेवलप हुई है, आगे बढ़ी है सफाविदों के समय में, ठीक है। और वो सफाविदों वाली जो फारसी, अ, Miniature Painting की जो पूरी स्टाइल है वो हुमायूं के साथ भारत आई और फिर अकबर ने उसको आगे कंटिन्यू किया, right. Mughal paintings are generally confined to miniature which emerge from Persian miniature painting with Indian, Hindu, Jain and Buddhist influences and developed largely in the court of Mughal Empire from 16th to 18th century, right? So Mughal school में पर्शियन सेंट मतलब रूट कहाँ है? पर्शियन में है, पर्शियन रूट से, और फिर एलिमेंट कौन-कौन से ऐड हुए? हिंदू, जैन और इंडिया आकर बुद्धिस्ट एलिमेंट ऐड हुए। इन सबको जोड़ेंगे आप तो आपको Mughal school of miniature painting मिलेगा, ठीक है। Next, in its initial phases it showed some indebtedness to Safavid school of Persian painting but rapidly moved away from Persian ideals. तो पर्शियन शुरुआत में कौन सी? सफाविद, ध्यान रखना है आपको, सफाविद पर्शियन स्कूल का इन्फ्लुएंस शुरू में था, फिर धीरे धीरे जो है वो एक यूनिकनेस अपनी मुगल कल्चर ने डेवलप करी। वो यूनिकनेस क्या थी? इन चारों मतलब Hindu painting, Jain painting, Buddhist painting traditions और सफाविद पेंटिंग ट्रेडिशंस, सबको जोड़कर जो है वो मुगल मिनिएचर निकल कर आया। ठीक है, Probably the earliest example of Mughal painting is illustrated folk tale of Tutinama, Tales of a Parrot. अब तूतीनामा जो है वो अकबर के अंडर डेवलप हुआ है। The Mughal style evolved as a result of happy synthesis of indigenous Indian style of painting and Safavid school of Persian style. मैंने बोला ना सफाविद और इंडियन स्टाइल जो प्रेवलेंट था, यानी जैनों का, बुद्धिज्म का और हिंदुओं का, ये तीनों जुड़कर, चारों जुड़े और Mughal style of miniature painting develop हुआ। ठीक है, मुगल स्टाइल इज मार्क्ड। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हुमायूं अपने साथ जो है वो फारसी पेंटर्स लेकर आया था। ठीक है, अब ये जो फारसी पेंटर्स हैं और अकबर ने अपने कोर्ट में रखे हुए थे, मतलब अकबर की कोर्ट जो है वो बहुत ज्यादा सेक्युलर थी, तो हिंदू पेंटर्स अकबर ने अपनी कोर्ट में रखे हुए थे, तो हिंदू पेंटर्स, वो हिंदू पेंटर्स और ये फारसी पेंटर्स ने मिलकर जो है वो अकबर की कोर्ट से डेवलप की Mughal miniature painting. The Mughal style is marked by supple naturalism based on close observation of nature and fine delicate drawing. ठीक है, देखिए इस, ये है तूतीनामा। तूतीनामा बेसिकली है क्या कि एक लड़की है, उस लड़की को एक तोता जो है वो बावन रातों तक एक एक जो है वो स्टोरी सुनाता है, राइट। हर रात को एक स्टोरी सुनाता है, उसमें एक सोशल मैसेज होता है ताकि ये लड़की जो है वो सेक्सुअल एंडीवर्स में ना पड़े। ठीक है, इस तरह पुट किया गया स्टोरी को। तो ये तूतीनामा का मिनिएचर है। ठीक है, तो मिनिएचर इलस्ट्रेशन में बेसिकली होता यह है कि एक पेंटिंग से स्टोरी एस्टेब्लिश करने की कोशिश की जाती है। ठीक है, ये देखिए, ये और हो सकता है इन केस जो है वो कई बार उस पेंटिंग के आसपास डिपिक्शन, जो डिस्क्रिप्शन है उस पेंटिंग का वो लिखा भी होता है, राइट। तो ये तूतीनामा है, लड़की को जो है वो स्टोरी सुना रहा है तोता। It is of high aesthetic merit, it is particularly aristocratic. अब मुगल मिनिएचर जो है वो एरिस्टोक्रेटिक है, यानी कि रॉयल फैमिली के, रॉयल फैमिली के जीवन के आसपास जुड़ी होती है, right. The subjects treated consist, the subjects treated consisted of illustrations of historical works in Persian and Indian literature. Persian and Indian literature जो पुराना, यानी कि पर्शियन जैसे कि हमजानामा है, वो एक पुराना पर्शियन फोकलोर है, ठीक है। अब जैसे ये तूतीनामा है, ये पुराना इंडियन भी और पुराना पर्शियन, पुराना फोकलोर है ये भी, ठीक है, कि तोते ने जो है वो स्टोरी सुनाई। उसके अलावा जैसे रामायण और महाभारत की ट्रांसलेशन, तो Indian epics as well as Farsi epics की अकबर ने जो है वो अपने कोर्ट में मतलब पेंटिंग्स के माध्यम से जो है वो उनकी ट्रांसलेशन करवाई। पोर्ट्रेट्स ऑफ, उसके अलावा पोर्ट्रेट्स बनी, अकबर के जाने के बाद जहांगीर आया और जहांगीर आया अंग्रेजों के संपर्क में। तो अंग्रेजों ने जहांगीर को जो है वो अपनी पोर्ट्रेट्स भेजी इंग्लिश किंग और क्वीन की। वहां से जहांगीर को पता चला कि यार एक मिनिएचर में हम पूरा सीन क्रिएट कर देते हैं, क्यों ना हम अकेले जो है वो बादशाह की पेंटिंग बनाए जैसे अंग्रेजों ने बनाई हुई है। तो अकबर का हमें मिनिएचर, अकबर की हमें पोर्ट्रेट नहीं देखने को मिलती है, हमें जहांगीर से पोर्ट्रेट देखने को मिलती है। फिर उसके बाद तो लाइन से जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब की पोर्ट्रेट्स हमारे पास अवेलेबल है, right. And his court studies of natural life and genre senses scenes, genre scenes. The Safavid dynasty was one of the most significant ruling dynasty of Iran, often considered the beginning of modern Iranian history. So modern Iranian Safavid जो है वो ईरानियंस में, मतलब आप ये मान के चलिए कि मुगल के कंटेम्प्रेरी सफाविद जो है वो काफी स्ट्रॉन्ग ईरानी शक्ति है, ठीक है। उसके बाद फिर सफाविदों के बाद ऑटोमन्स ने जो है वो मतलब ओवर पावर कर लिया उन्हें, ठीक है। The Safavids were the last sovereign to promote a Persian national art, that was miniature, ठीक है। तो इस तरह की मिनिएचर देखिए, तूती नामा का है एक और जो है वो डिपिक्शन है, लेकिन ये लेटर पार्ट का, तब का नहीं है, बाद का ही। बात करते हैं हुमायूं की। The school had its, Mughal school की शुरुआत जो है वो हुमायूं से होती है, ठीक है। Emperor Humayun, when Humayun returned to India he brought two accomplished Persian artist, ठीक है, अब्दुल सामद और मीर सैयद अली। बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना है आपको, अब्दुल सामद और मीर सैयद अली। और अकबर जो है ना अब्दुल सामद के साथ जो है वो पला बड़ा बचपन से, मतलब अब्दुल सामद तो बड़ी उम्र का था, लेकिन अकबर जो है वो अब्दुल सामद के साथ रहा और इससे अकबर ने एस्थेटिक सेंस और आर्ट की सेंस जो है वो डेवलप करी, ठीक है। Mughal paintings developed and flourish during the reign of Akbar, Jahangir and Shahjahan. Humayun in artist को लेकर आया, लेकिन डेवलप जो है वो अकबर ने किया फिर, क्योंकि हुमायूं के पास इतना समय नहीं था। और ये है देखिए अब्दुल सामद के द्वारा प्रिपेयर्ड एक Miniature Painting, इसका नाम है प्रिंसेस ऑफ तिमूर। तो ये डैमेज्ड है बेसिकली, कॉटन के कपड़े के ऊपर बनाया गया है ये Miniature Painting. और प्रिंसेस ऑफ तिमूर यानी कि तिमूर के प्रिंसेस, और ये बेसिकली, अ, वंशावली कह लीजिए या फैमिली ट्री को डिपिक्ट करने का तरीका था तिमूरियों की, राइट। बात करते हैं अकबर की। During the reign of Humayun's son Akbar, the imperial court, apart from being the center of administrative authority to manage the rule of vast Mughal Empire, also emerged as center of cultural excellence. अब देखिए, अकबर को यह बात समझ आई कि अगर भारत हिंदुस्तान पर शासन करना है तो राजपूतों को हिंदुओं को अपने साथ जोड़ना पड़ेगा। और राजपूतों को हिंदुओं को जोड़ने का, अपने साथ जोड़ने का मतलब केवल ये नहीं है कि उनसे मैट्रिमोनियल अलायंस करा, नहीं, उनके कल्चर को अपने साथ जोड़ना पड़ेगा।
तो अकबर ने अपने पूरे जीवन में ऐसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए जिससे कल्चर जुड़ जाए। जैसे कि उसने आर्किटेक्चर को जोड़ने की कोशिश किया, उसने रिलीजन को जोड़ने की कोशिश किया, उसने म्यूजिक को जोड़ने की कोशिश किया, उसने पेंटिंग को जोड़ने की कोशिश करी। और ये जो हिंदू स्टाइल ऑफ पेंटिंग और फारसी स्टाइल ऑफ पेंटिंग जो जुड़ी है उससे हमें मुगल मिनिएचर देखने को मिलता है, जो कि अकबर के समय में डेवलप हुआ है। तो अकबर के लिए हिस्ट्री ऑप्शन वाले मेरे स्टूडेंट सुन लें, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आगे हम इसको बड़े लेवल पर एक्सप्लोर करेंगे अकबर की पॉलिसीज में, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो है वो कल परसों एक आंसर राइटिंग की बात कर रहे थे लाइव क्लास में हम, है ना, ठीक है। तो वहाँ मतलब अकबर और अशोक को कंपेयर कर रहे थे आप, तो अकबर के लिए ये पॉइंट भी डालेंगे वहां पर कि किस तरह अकबर ने आर्किटेक्चर को फ्यूज करने की कोशिश करी, रिलीजन को फ्यूज करने की कोशिश करी, म्यूजिक को फ्यूज करने की कोशिश करी, पेंटिंग्स को फ्यूज करने की कोशिश करी, उसके अलावा उसने वॉर टेक्निक्स को फ्यूज करने की कोशिश करी, एडमिनिस्ट्रेशन को फ्यूज करने की कोशिश करी, ब्लड लाइन को फ्यूज, मैट्रिमोनियल अलायंस भी तो किया, ब्लड लाइन को फ्यूज करने की कोशिश करी। तो इंडियनाइजेशन हो जाए तिमूरियों का ज्यादा से ज्यादा, ये कोशिश करी अकबर ने, ठीक है। तो आज हम पेंटिंग का देख रहे हैं। अकबर इनहेरिटेड, इससे पहले मैंने आर्किटेक्चर का दिखाया था आपको कि किस तरह आर्किटेक्चर में पिलर्स का इस्तेमाल, छतरियों का इस्तेमाल, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं, अमालकों का इस्तेमाल, उसके अलावा आ, क्या बोलते हैं इनको, ब्रैकेट्स का इस्तेमाल, राइट, क्या बोलते हैं, जो बैशंस होती हैं उनमें स्लिट्स का इस्तेमाल करना राजपूतों से सीखा, ताल बनाना किले के अंदर राजपूतों से सीखा, ये सारी चीजें। सो हिंदू आर्किटेक्चर और फारसी आर्किटेक्चर, इस्लामिक आर्किटेक्चर को जोड़ने का काम भी जो है वो अकबर ने किया। उससे पहले भी हो रहा था लेकिन अकबर ने किया ये काम। सो, अकबर ने कॉन्शियसली एक्सपेरिमेंट्स किए हैं ताकि इंडियनाइजेशन हो जाए तिमूरियों का, ठीक है। Akbar inherited and expand his father his father's library Sher Mandal, जिससे गिरकर हुमायूं मारा था, लेकिन बनाया किसने, मैंने आपको बताया ना, ऑक्टेगनल शेप्ड शेर मंडल दिल्ली आ, मतलब बनवाया किसने है, शेर शाह सूर ने, है ना। And atelier of court painters, atelier मतलब कि एक ग्रुप, एक पूरा workshop type situation of court painters and paid close personal attention to its outpost output. क्यों? क्योंकि अकबर, मैंने बोला ना, अब्दुल सामद के साथ जो है वो अकबर धीरे धीरे मतलब बचपन में बड़ा हुआ और उसकी छत्र छाया में, अब्दुल सामद की छत्र छाया में अकबर ने आर्टिस्टिक इंस्टिंक्ट जो है वो डेवलप करी अपने। मैंने बोला ना अकबर डिसलेक्सिक था, अकबर डिसलेक्सिक था और मोस्टली डिसलेक्सिक जो भी व्यक्ति होता है ना उनका आर्टिस्टिक जो मतलब इंक्लिनेशन थोड़ा ज्यादा होता है, राइट। सो अकबर का भी था artistic inclination. He had studied painting in his youth under Abdul Samad. The Tuti Nama, Tales of a Parrot, show a stylistic components of imperial Mughal style at a formative stage. So Tuti Nama बिल्कुल शुरुआती मुगल आप ये कहेंगे तूती, तूती नामा, आप ऐसा कह सकते हैं कि मुगल मिनिएचर का सबसे पहला फेज है। फिर आप कहेंगे कि उससे पहले प्रिंसेस ऑफ तिमूर किस बनाया उसने, अब्दुल सामद ने, लेकिन वो फारस से बनाकर आया हुआ है वो प्रिंसेस ऑफ तिमूर, क्योंकि काफी लंबे समय तक हुमायूं फारस में भी तो रहा ना। An illustrated manuscript of Hamzanama consist of 1400 canvas folios. So Hamzanama basically क्या है, हमजा नाम का एक, एक हीरोइक कैरेक्टर है, सेंट्रल एशियाटिक तुर्की का एक हीरोइक कैरेक्टर, उसकी मतलब स्टोरीज हैं हमजनामा, Miniature Paintings है। तो इस तरह की कुछ मतलब कहीं बैटल्स की, कहीं वो ड्रैगन से लड़ रहा है, ठीक है, कहीं वो मतलब समझ रहे हैं, देखिए एक एक हाथ से उठाकर फेंक रहा है दुश्मन को, पानी के ऊपर चल रहा है, इस तरह की नए शहर में इंट्रोडक्शन हुआ उसका। तो हमजनामा में सो ये मिनिएचर है, देखिए दिस इज मिनिएचर। एक, एक इमेज में कितना कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। और टॉल, ये, ये फारसी कैरेक्टर है, टॉल होराइजन है ना, हम होराइजन ऐसे मानते हैं, ठीक है, केवल एक होराइजन है और इसे एक होराइजन में हम मैक्सिमम चीज़ों को डिपिक्ट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ईरानियन जो स्टाइल है, फारसी जो स्टाइल है, उसमें होराइजन जो है वो इस तरह ग्रेजुअली ग्रो कर रहा है। देखिए ये फ्लैट सरफेस है, फिर एक ये फ्लैट सरफेस है, फिर एक ये फ्लैट सरफेस है, फिर एक ये फ्लैट सरफेस है, मतलब होराइजन इस तरह आपको ऊपर जाता हुआ नजर आएगा, ठीक है। सो इट्स ऑलमोस्ट लाइक कि आप नीचे खड़े हैं और आप एक पहाड़ी पर देख रहे हैं और एक एक करके आपको लेयर बाय लेयर नजर आ रही है कि ऊपर क्या चीजें हैं, बट वो होता होराइजन है, राइट। सेम यहाँ पर देखिए, ठीक है, ये ड्रैगन से लड़, लड़ रहा है हमजा, राइट, और इधर दो सेनाओं में युद्ध हो रहा है, ठीक है, पानी के ऊपर चल रहा है, राजकुमारी को बचा रहा है, उसके अलावा यहाँ पर नए शहर में एंटर कर रहा है। तो this is miniature painting, right. लेकिन ये हमजनामा, हमजनामा जो है वो इंडिया की स्टोरी नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर एक बच्चे से एक, एक स्टूडेंट से कंफ्यूजन हो रही थी, वो कह रहे थे कि नहीं जो महाभारत है वो हमजनामा है, मैं कह रहा था महाभारत रज्मनामा है, हमजनामा अलग है, राइट। रज्मनामा है महाभारत, रज्म का मतलब होता है, रज्म is a Farsi word for war, so Mahabharat जो है वो एक वॉर की एपिक है, ठीक है, वॉर की स्टोरी है टोटल। सो रज्मनामा महाभारत का ट्रांसलेशन है। Though retaining the upright format, general setting and flat aerial perspective of Persian painting, the Indian, ये है वो देखिए अपराइट फॉर्मेट इस तरह होगा, अपराइट फॉर्मेट है ना, ठीक है, ऊपर से नीचे आपको स्टोरी आती हुई नजर आएगी, राइट। फ्लैट एरियल पर्सपेक्टिव, ये फ्लैट एरियल पर्सपेक्टिव है बेसिकली। आप देखेंगे तो ये मतलब आपको ऊपर से देखने में लगेगा, ठीक है, एक नीचे बिल्डिंग है, नीचे घर है, ठीक है, फिर एक बीच में गली है और फिर सामने घर है, इसको फ्लैट एरियल पर्सपेक्टिव कहते हैं। मैंने बोला नीचे खड़े होकर आप देख रहे हैं कि ऊपर, मतलब नीचे, अगर आप नीचे खड़े होकर देखें तो ऊपर आपको सारे दिखेंगे, ठीक है, या एक बड़ा होराइजन है, बड़े होराइजन को डिपिक्ट करने की कोशिश की गई। तो जब हम आगे बढ़ेंगे जी एस वन के लिए कवर करेंगे तो इनकी डिटेल्स में घुसेंगे, बॉर्डर्स का इस्तेमाल कैसे, बॉर्डर्स कैसे बनाए जाते थे, क्या कलर इस्तेमाल किए जाते थे, वो हमारा जी एस वन के लिए, ठीक है। Akbar's court exhibited an increasing naturalism and detailed observation of world around them. अब देखिए हमजनामा में भी ज़्यादा नेचुरलिज्म नहीं है। अब इस तरह की मछलियां कहाँ होती हैं, ठीक है, है ना। ड्रैगन जो है वो एक मिथिकल जानवर है, लेकिन उस तो ये हमजनामा है, ये क्या है, ये एक मतलब फारसी आप कह लीजिए कि तुर्की माइथोलॉजी, माइथोलॉजी से जुड़ा हुआ है ये, राइट। लेकिन जब आप मुगल इंडिया में जब आ जाते हैं और मुगल स्टाइल ऑफ जब आ, क्या बोलते हैं पेंटिंग डेवलप होता है तो वो बहुत ज़्यादा नेचुरलिस्टिक हो जाता है, नेचुरल चीज़ें जो आसपास हो रही थी, रियलिटी बेस्ड हो जाएगा बहुत ज़्यादा। उसके अलावा empathy for animals is evident in illustration of animal fables, particularly Kalila व दिमना। अब ये कलीला व दिमना क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा। जो, अ, पंचतंत्र है ना, जो जानवरों की स्टोरीज है, ठीक है, उनसे उनके जैसी ये फारसी ट्रांसलेशन है उन्हीं की, राइट। उसके अलावा अनवरे सुहाइली, ये है देखिए, ये जानवरों की स्टोरीज हैं, पंचतंत्र स्टोरीज हैं ये बेसिकली, ये जानवरों की स्टोरीज है। तो पंचतंत्र स्टोरीज को फारसी में कन्वर्ट किया गया है, राइट, तो ध्यान रखेंगे। Next, other outstanding series are illustrations of Razmnama, the Persian name for Hindu epic Mahabharata. तो ये देखिए, ये रज्मनामा की एक पेंटिंग है जिसमें अर्जुन जो है वो ऊपर तीर मारने की कोशिश कर रहे हैं, नीचे प्रतिबिंब देखकर, ठीक है, रिफ्लेक्शन को देखकर। तो ये एक इलस्ट्रेशन है किसमें से, रज्मनामा में से। आउटस्टैंडिंग पेंटर्स कौन कौन है, दशवंत और बसवान। अब देखिए, अब्दुल सामद जैसे फारसी पेंटर्स भी हैं, प्लस हिंदू पेंटर्स भी हैं, दसवंत बसवान जैसे। तो इससे जो है वो एक composite style of painting develop हो रहा है हिंदू और फारसी कल्चर जुड़ के, जिसको हम मुगल Miniature Painting कहते हैं, राइट। नेक्स्ट बात करेंगे जहांगीर की। अकबर के बाद आए जहांगीर। अब जहांगीर भी बचपन से ये कल्चर डेवलप होता हुआ देख रहे थे, ठीक है, तो जहांगीर की भी आर्टिस्टिक मतलब काफी बेहतरीन इंस्टिंक्ट्स थे। तो जहांगीर के टाइम में सबसे ज्यादा जो है वो पेंटिंग डेवलप हुआ है। तो golden, golden age for miniature painting और मुगल Miniature Painting किस मुगल बादशाह के अंडर है, तो आप कहेंगे जहांगीर के under, right. Jahangir had an artistic inclination and during his reign Mughal painting developed further. Brushwork became finer and colours lighter. Jahangir was also deeply influenced by European painting, और खास तौर पे यूरोपियन पोर्ट्रेट्स से जहांगीर काफी इन्फ्लुएंस था। During his reign, he came into direct contact with English crown and was sent gifts of oil paintings which included portraits of king and queen. So oil paintings, ठीक है, यूरोप में चल रही है ऑयल पेंटिंग्स, यहां पर चल रही है मिनिएचर फारसी वाली, ठीक है। अब जहांगीर को दिखा कि हम तो इस तरह जो है वो मिनिएचर बनाया करते थे पहले, ठीक है, और यूरोप में जो है वो लोग अपनी अपनी मतलब पोर्ट्रेट बना रहे हैं, अपना एग्जैक्ट पोर्ट्रेट बनवा रहे हैं, तो ऐसी कुछ व्यवस्था हम भी करें। He encouraged his royal, royal atelier to take up the single point perspective, ठीक है, यानी कि जैसे पोर्ट्रेट बनाना, that is a single point perspective favoured by European artist, unlike the flattened multi layer style. This is the multi layer style ना, ठीक है, एक ही, एक ही मिनिएचर में काफी सारी चीजें जो है वो एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है, ठीक है। और कुछ इस तरह की जो, जो है वो पोर्ट्रेट्स फिर निकल कर आती हैं। यहाँ पर जहांगीर जो है वो, आ, क्या बोलते हैं, खुसरो नहीं, नॉट खुसरो बट खुर्रम को तुलवा रहे हैं सोने, सोने के अगेंस्ट, ठीक है। तो ये बेसिकली तुलादान हो रहा है इस समय, राइट। ये है देखिए जहांगीर की पोर्ट्रेट, और ऊपर ये जो एलिमेंट आपको देखने को मिल रहे हैं ना, ये यूरोपियन एलिमेंट्स हैं, ऊपर एंजल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यूरोपियंस जो है वो अपने हिसाब से चीजें पकड़े होते हैं, यूरोपियन एंजल्स। यहाँ पर देखिए तलवार, शमश, शमश बोलते हैं ना, शमश, तलवार पकड़ा हुआ है, ठीक है। उसके अलावा छत्र पकड़ा हुआ है, यहाँ पर मुकुट पकड़ा हुआ है। और ये जो पीछे आपको दिख रहा है, ठीक है, this is known as halo है, ये, ये सेंट्रल एशियाटिक एलिमेंट है, हेलो, पीछे सर के पीछे ऐसे सूरज बना होना, राइट। और ये जहांगीर किसके ऊपर खड़ा है, ग्लोब के ऊपर खड़ा है जहांगीर, पूरी दुनिया के ऊपर, इसीलिए नाम है उसका जहांगीर, पूरे जहां का जो है वो शासक है वो, राइट। सो ये यूरोपियन एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं हमें। ये झरोखा दर्शन कर रहा है जहांगीर, झरोखा मतलब झरोखे पे आकर दिखा रहा है सबको कि हाँ बादशाह सलामत है, राइट। ये जहांगीर जो है वो एक साधु से मिलने गया है। He particularly encouraged paintings, paintings depicting events of his own life, individual portraits and studies of bird, flowers and animals. ठीक है, बर्ड्स की बहुत सारी पेंटिंग्स बनी, फ्लावर और एनिमल्स की भी, और जहांगीर के जीवन से जुड़ी हुई है, जहांगीर के जीवन से जुड़ी हुई पेंटिंग्स हैं, राइट। जहांगीर नामा जिसको या तुजुकी Jahangiri, written during his lifetime, which is an autobiographical account of Jahangir's reign, has several paintings including some unusual subjects such as union of saint with the tigress. ठीक है, टाइग्रेस के साथ एक शेरनी के साथ सेंट जुड़ रहा है, उसके अलावा दो स्पाइडर्स के बीच में लड़ाई हो रही है। इस तरह की मिनिएचर जो है वो जहांगीर नामा में देखने को मिलती है, राइट। अब यहाँ देखिए ये एक और पोर्ट्रेट है जहांगीर का, इसमें जहांगीर ने पूरी दुनिया को हाथ में लिया हुआ है, ठीक है। ये जहांगीर का पोर्ट्रेट है, राइट। ये पीछे आपको ऑलमोस्ट आपको हर जो भी सेंट्रल एशियाटिक रीजन से आने वाले या पर्शियन रीजन से आने वाले जितने भी आपको रूलर्स नजर आएंगे या प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज नजर आएंगी, उनके सर के पीछे आपको ये हेलो जरूर नजर आएगा, ठीक है। This is that halo.
That shows that this this person is divine, ये डिवाइनिटी शो करी जाती है इस हेलो से। नोटेड पेंटर कौन कौन है? अबू अल हसन, बहुत इंपॉर्टेंट। ये पोर्ट्रेट जो है वो जहांगीर का अबू अल हसन ने बनाया है। अबू अल हसन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट, अ, क्या बोलते हैं, आर्टिस्ट है जहांगीर की कोर्ट का, जिसको वंडर ऑफ एज कहा जाता है। उसके अलावा Bishan Das, praise for his portraiture and Ustad Mansur who excelled in animal studies. So Ustad Mansur की एनिमल पोर्ट्रेट्स, उसके अलावा बिशन दास पोर्ट्रेट बनाया करते थे, और अब, अब क्या बोलते हैं अबू अल हसन की बेहतरीन पेंटिंग्स, राइट। सो ध्यान रखेंगे इन तीनों का। उसके अलावा मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो सीरीज ली थी वहां पर भी काफी सारे पेंटर्स का नाम जो है वो मेंशन किया था जहांगीर की कोर्ट के, राइट, ध्यान देंगे आप। नेक्स्ट आएंगे आपके Shahjahan. The elegance and richness of Jahangir period, period style continued during the reign of Shah Jahan, but with an increasing tendency to become cold and rigid. तो शाहजहां के समय, वैसे शाहजहां का ज्यादा इन्वेस्टमेंट जो है वो किस पर रहा? आर्किटेक्चर पर, राइट। थीम्स इंक्लूडिंग, अब जहां शाहजहां के समय की थीम्स क्या है पेंटिंग की? Musical parties, lovers sometimes in intimate positions. So he was very well influenced by let's say Khajuraho, right. On terraces and gardens, terrace और गार्डन्स में जो है वो लवर्स इंटीमेट पोजीशंस में मतलब क्या बोलते हैं डिपिक्ट किए गए हैं। उसके अलावा एस्टिक गैदर्ड, साधु जो है वो संत वगैरह एक दूसरे से मिल रहे हैं, around a fire abound in Mughal paintings of this period, right. तो ये सारी चीजें जो है वो शाहजहां के समय में हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। शाहजहां के बाद की बात करें तो शाहजहां की, शाहजहां की जो है वो पोर्ट्रेट्स भी देखने को मिलते हैं। फिर औरंगजेब के पोर्ट्रेट्स भी देखने को मिलते हैं। औरंगजेब के समय डिक्लाइन हो गया, लेकिन औरंगजेब ने खुद जोर नहीं दिया क्योंकि उसने खुद तो सबको एक्सक्यूज कर दिया था, सारे पेंटर्स को, सारे आर्टिस्ट को कोर्ट से। लेकिन इतना पेस जो है वो मुगल मिनिएचर आर्ट पकड़ चुकी थी कि औरंगजेब के एक्सक्यूज करने के बावजूद भी हमें मिनिएचर आर्ट देखने को मिलती है। Did not actively encourage Mughal painting, but as this art had gathered momentum and had a numerous number of patrons, क्योंकि फिर राजपूत और अन्य जो कोर्टिशियंस हैं, मतलब मान लीजिए अगर कोई दीवान है तो दीवान के, दीवान की सैलरी भी इतनी हो सकती है कि वो किसी आर्टिस्ट को रख ले, ठीक है, पोर्ट्रेट बनाने के लिए। Continue to survive but the decline had set in. So that means Aurangzeb के समय तक आप औरंगजेब के जो प्रोविंशियल गवर्नर्स हैं, जो दीवान हैं, उन सब के पोर्ट्रेट्स भी पाएंगे। वो सब के पोर्ट्रेट्स जो हैं वो आर्टिस्ट लोगों ने बनाए, लेकिन औरंगजेब ने एक्टिवली एनकरेज नहीं किया, पैट्रोनाइज नहीं किया आर्टिस्ट को, ठीक है। और फिर उसके बाद लेटर मुगल्स की बात करें, there was a brief revival during the reign of Mohammad Shah Rangila, क्योंकि as the name suggest Rangila was fond of art, right. But by time of Shah Alam second, Shah Alam second तक सब खत्म, मुगल पैट्रोनेज जो है वो खत्म, क्योंकि उसके बाद फिर मुगल बादशाहों की बस की नहीं थी पैट्रोनाइज करना। The art of Mughal painting had lost its glory. By that time other schools of Indian painting had developed, including royal courts of Rajput kingdoms of Rajputana. So Rajput painting तब तक डेवलप कर चुकी थी, मुगल पेंटिंग की जो प्रेस्टीज है वो घट गई। अवध की पेंटिंग्स डेवलप, अवध का नॉट जस्ट पेंटिंग लेकिन अवध में हर तरीके का जो आर्ट है वो बढ़ चढ़कर डेवलप हुआ, क्योंकि नादिर शाह, मैंने बोला नादिर शाह ने दिल्ली पर जब अटैक किया तो एक बड़ी संख्या में आर्टिस्ट जो है वो लखनऊ शिफ्ट कर गए, ठीक है। उसके अलावा later Mughal style often shows increased use of perspectives and recessions under western influence. तो लेटर मुगल्स में मतलब जैसे शाह आलम जो है वो इस तरह की पेंटिंग देखने को मिलती है कि शाह आलम अंग्रेजों को मतलब, अ, क्या बोलते हैं, रॉबर्ट क्लाइव को दीवानी दे रहा है, इस तरह की पेंटिंग देखने को मिलेगी। लेकिन आप क्लियरली देख सकेंगे कि वो ट्रेडिशनल मुगल पेंटिंग नहीं है, उसमें वेस्टर्न इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि पहली बात तो वो ऑयल पेंटिंग्स हैं, ठीक है, ट्रेडिशनल पेंटिंग्स नहीं है वो, अ, एक मतलब एक इंक्रीजिंग होराइजन या एक फ्लैट एरियल व्यू जो देखने को मिलता है, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं डेक्कनी स्कूल की। अब दक्कन में कौन कौन है? अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा, तीन बड़ी शक्तियां। फिर उसके बाद असफ जाही आ जाएगी, ठीक है, मुस्लिम शक्तियों में से। Deccan painting style is not older than Mughal paintings, yet it can safely be presumed as sophisticated school of painting. So Deccan school almost आप ये मान के चलिए कि मुगल पेंटिंग्स के कंटेम्प्रेरी ही डेवलप हुए हैं। Early centers of painting in Deccan during 16 17 centuries were Ahmednagar, Bijapur और Golconda. Deccan school, Deccan school of painting कहाँ कहाँ है? अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा। इनकी थीम्स भी क्या होंगी? ये भी जो है वो एरिस्टोक्रेटिक थीम्स पर ही बने होते हैं, लेकिन उसके अलावा लोकल ट्रेडिशंस का ज्यादा इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर, right. In Deccan painting continued to develop independently of Mughal style in the beginning. However, in 17th 18th century it was increasingly influenced by Mughal style. तो शुरुआत में डेक्कन इंडिपेंडेंट था, लेकिन फिर 1686 87 के बाद जो है वो डेक्कन स्कूल मुगल पेंटिंग से इन्फ्लुएंस हो गया। क्यों? क्योंकि मुगल्स आ गए। पहले शाहजहां ने कैप्चर किया, फिर औरंगजेब ने कैप्चर किया, ठीक है। पहले अहमदनगर कैप्चर हुआ, फिर बीजापुर, फिर गोलकोंडा। तो इस तरह के देखिए ये आदिल शाही शासक बैठे हैं और फिर पीछे जो है वो इनके महिलाएं खड़ी हैं, राइट। अहमदनगर स्कूल के बारे में देखते हैं सबसे पहले।
The earliest example of Ahmednagar painting are contained in poems written in praise of Hussain Nizam Shah. So Hussain Nizam Shah की प्रेज में पोएम्स लिखी हैं, उन पोएम्स में एक आधी एक आधी जो है वो मिनिएचर हमें देखने को मिल जाती है, वो अहमदनगर स्कूल की मिनिएचर है। And his queen, the manuscript is known as Tarikh Hussain Shahi. ये है इसकी इमेज, देखिए तारीफ हुसैन शाही है, ये बात हुसैन शाह है, ठीक है, और ये आसपास इसकी जो है वो क्या बोलते हैं, कोर्ट में इसकी सेवादारी कह लीजिए, सेवा कर रही है, इसको हवा कर रहे हैं, ठीक है। गर्मी होती है, टेम्परेट मतलब क्या बोलते हैं, पेनिनसुलर इंडिया में गर्मी होती है काफ़ी, है ना। तारीफ है Hussain Shahi as assigned, assigned to a period 1565 से 69। 1565 ध्यान रखिए, 65 के बाद 65, 1565 जो है वो बैटल ऑफ तलीकोता, राइट, ध्यान रखना है आपको ये। उसके बाद वुमन इन चोली, देखिए वुमेन्स ने जो है वो चोलियां पहन रखी हैं ये, ठीक है। उसके अलावा वुमेन की चोटियां आप देख रहे हैं, लंबी चोटियां हैं, लेकिन इनमें नीचे आप, आप साफ साफ देख रहे हैं कि परांदे बंधे हुए हैं, राइट। ये साउथ इंडिया या दक्कन के एरिया का कल्चर है, this is not Muslim culture, ये दक्कन के एरिया की या, और ये ड्रेसेस भी आप देखेंगे बुरके नहीं पहने हुए इन्होंने, पर्दे नहीं कर रखे हैं, ठीक है। ये जो लोकल ड्रेसेस हैं दक्कन की और साउथ इंडिया की, वो पहनी हुई है महिलाओं ने, right. Long pigtails braided and ended in a tassel are northern costume. ये देखिए लॉन्ग पिग, अच्छा उल्टा बोल दिया मैंने, सदर्न नहीं है नॉर्दर्न कॉस्ट्यूम है, ठीक है, लेकिन ये हमें अहमदनगर में देखने को मिल रहा है। सदर्न कॉस्ट्यूम आगे दिखाऊंगा, आगे आएगा, राइट। सो ये परांदे पहने हुए हैं, देखिए लंबी पिगटेल्स हैं, इसमें परांदे पहने हुए हैं, ये जो चोलियां हैं ये नॉर्थ कॉस्ट्यूम है। But the long scarf posing round the body is a southern fashion. Long scarf जो पहन रखा है, राइट, आपको कहीं लॉन्ग स्कार्फ यहाँ पर इस पेंटिंग में नहीं है, आगे दिखाऊंगा, that is a southern fashion. The colour used in the painting being rich and brilliant are different from those used in northern painting. So colours जो हैं वो नॉर्दर्न पेंटिंग से अलग हैं सदर्न पेंटिंग या डेक्कनी स्कूल के, right. A Persian influence can be seen in high horizon, gold sky and landscape. So high horizon वाली पेंटिंग्स, ठीक है, गोल्ड स्काई, इसमें तो गोल्ड स्काई नहीं है, लेकिन ये हाई होराइजन देख रहे हैं आप, एक होराइजन ये है, फिर एक होराइजन ये है, अगर और कोई पेंटिंग होती तो उसमें एक और होराइजन होता। सो पर्शियन इन्फ्लुएंस हमें डेक्कनी स्कूल में देखने को मिलेगा। Point is this. Another final example जो है वो क्या है, हिंडोला राजा पेंटिंग, ठीक है, हिंडोला नॉट राजा बट हिंडोला राग की पेंटिंग। तो मैंने बोला रागों की पेंटिंग होगी, तो इसमें देखिए कृष्ण और राधा को दिखाया हुआ है, गायें जो हैं वो नाच रही हैं, इधर गोपाल भी नाच रहे हैं, ठीक है। Again this is Hindola raga painting, ध्यान रखना है आपको। और इसमें क्लियरली आप देख सकते हैं कि क्या है ये, ये हिंदू पेंटिंग एलिमेंट आपको दिख रहे हैं डेक्कन, डेक्कन स्कूल में, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं बीजापुर की। In Bijapur painting was patronised by Ali Adil Shah first and his successor Ibrahim Adil Shah.
Features of painting were the ladies appearing in illustration are tall and slender and are wearing South Indian dress. Bijapur की फीचर क्या है? साउथ इंडियन ड्रेस पहनी है। अहमदनगर की क्या है? नॉर्थ इंडियन चोलियां पहनी है। डिफरेंसेस है, सवाल बनते हैं इसमें, ठीक है। ये देखिए, ये एक साउथ इंडियन ड्रेस पहनी हुई एक साध्वी है, ठीक है, एक मतलब महिला है, साध्वी है, और पर्शियन एलिमेंट आपको दिख रहा है यहाँ पर, गोल्डन स्काई, ठीक है, ये aerial view, high horizon, right, ये सारे क्या हैं? पर्शियन एलिमेंट्स है। बट द ड्रेस जो पहनी हुई है यहाँ पर, ये है वो स्कार्फ, ठीक है, ये वो आपको स्कार्फ दिख रहा है ना, ठीक है, स्कार्फ पहना हुआ है, this is that South Indian element, right. और ये नज्म उल अलम, नज्म उल अलम एक पेंटिंग है इस थ्रोन के बारे में, ठीक है, डिवाइन थ्रोन के बारे में। इस गोल्ड का यूज आप देख रहे हैं, और ये होराइजन जो इंक्रीजिंग होराइजन जो है, ये सब क्या है? पर्शियन एलिमेंट है। लेकिन ये ड्रेसेस देख रहे हैं आप साउथ इंडिया की पहनी हुई है महिलाओं ने, राइट, ये मतलब साउथ इंडियन कपड़े पहने हुए हैं, ये सब क्या है? साउथ इंडियन एलिमेंट्स है। तो एक फ्यूजन है बीजापुर की। बीजापुर की जो पेंटिंग है उसमें आपको फारसी और मतलब पर्शियन और साउथ इंडिया के कल्चर का फ्यूजन देखने को मिलेगा, right. There is an influence of influence of Lepakshi mural painting on female types. So Lepakshi mural paintings का असर है फीमेल्स के ऊपर। The anim the rich colour scheme, the palm trees, animals and men are men and women all belong to Deccani tradition. तो ये देखिए, ये पाम, पाम ट्रीज अगर बने हुए हैं, देखिए पाम ट्रीज हैं, ये वुमेन, ये मेन जो बने हुए हैं, इन्होंने जो ड्रेसेस पहनी हुई है, ये सब जो है वो क्या है? Deccani tradition, but not Farsi. जो ट्रेडिशनली जो ट्रेडिशनल डेक्कन ट्रेडिशन है, चाहे वो कन्नड़ हो या तेलुगु हो, इन दोनों के एलिमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। क्योंकि ये लेपाक्षी म्यूरल जो है ये विजयनगर स्टाइल है, तो विजयनगर स्टाइल है तो डेक्कन वाले रीजन में ही है ना। The profuse use of gold colour, some flowering plants and arabesque sun the top of the, uh, top of the throne and derived from Persian tradition. तो पर्शियन ट्रेडिशन भी है, गोल्डन कलर का इस्तेमाल करना, ठीक है, ये जो गोल्डन कलर है, ये जो आर्बेस्क्यू देखने को मिल रहा है आपको, राइट, ये सब जो है वो पर्शियन एलिमेंट्स हैं, है ना। नेक्स्ट बात करते हैं गोलकोंडा की। The earliest painting identified as Golconda work are group of five charming paintings painted during the reign of Muhammad Quli Qutb Shah. They show dancing girls entertaining the company. One of the miniature, mini, uh, one of the miniatures illustrated shows the king in his court watching a dance performance. ये है वो देखिए, अब्दुल्ला कुतुब शाह जो है वो डांस परफॉर्मेंस देख रहे हैं। ये आप देख पा रहे हैं डांस परफॉर्मेंस, गोल्ड का किस तरह इस्तेमाल किया गया है। This is not just golden colour, in fact gold itself, gold ही है ये। और ये देखिए यहाँ पर ये पर्शियन पीपल बैठे हैं पर्शियन कोर्ट्स में, राइट, लेकिन ये जो लड़कियां नाच रही हैं इन्होंने साउथ इंडियन ड्रेसेस पहनी हुई हैं। तो साउथ इंडियन यानी कि Deccani, not not exactly South Indian, लेकिन डेक्कनी जो ट्रेडिशंस हैं उसका और पर्शियन ट्रेडिशंस का फ्यूज हमें देखने को मिल रहा है। ये फ्लैट व्यू जो है आपको दिख रहा है, एक मतलब एक फ्लैट व्यू जो है वो ये क्या है, पर्शियन इन्फ्लुएंस है साफ साफ, ठीक। He wears a white muslin coat, एक वाइट मुस्लिन कोट पहना हुआ है with embroidered vertical band, a typical costume associated with Golconda court. तो ये गोलकोंडा कोर्ट का जो है वो टिपिकल क्लोथिंग दिखाई हुई है यहाँ पर। Gold colour has been lavishly used in painting the architecture, costume, jewellery, vessels etcetera. तो गोलकोंडा की पेंटिंग में आप देख रहे हैं gold, not just colour, gold का ही इस्तेमाल कर देते हैं, राइट। नेक्स्ट आते हैं हैदराबाद की miniature painting. Painting in Hyderabad started with the foundation of Asaf Jahi. तो असफ जाही डायनेस्टी के बाद, तो असफ जाही डायनेस्टी 1724 में बनी। तो आप देख रहे हैं कि मुगल स्टाइल ऑफ पेंटिंग या पर्शियन स्टाइल ऑफ पेंटिंग जो है वो काफी इंडियनाइजेशन हो गया उसका, प्लस उसमें बहुत सारा इन्फ्लुएंस जो है वो यूरोपियंस का भी आ गया है। Distinctive feature of Deccani paintings of 18th and 19th centuries are also observed in treatment of ethnic types, costumes, jewelry, flora, fauna, landscape and colors. The typical characteristic of a Hyderabad painting which can be observed in miniatures were rich colors, the Deccani facial types और costumes. ये देखिए, ये डेक्कनी फेशियल, ये है मालकोस राग रंगमाला पेंटिंग, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे देख रहे हैं आप, इस तरह का तेज, मतलब ऐसा ग्रीन कलर, ऐसा ब्लू स्काई जो है वो हमें मुगल पेंटिंग में नहीं देखने को मिला, राइट। और ये डेक्कनी फेशियल कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं हमें, right, Deccani facial characters. Next देखिएगा, यहाँ पर एक साध्वी बैठी है सांप के साथ। उसके अलावा यहाँ पर कुछ महिलाएं जो हैं वो छत, मतलब क्या बोलते हैं, छत पर खड़ी हैं, राइट। और ये जो कलर्स हैं और ये जो ड्रेसेस हैं, South Indian dresses, North Indian dresses कह लीजिए, साउथ इंडियन ड्रेसेस भी हैं, लेकिन ये जो कलर्स हैं ये ऐसे मुगल पेंटिंग में नहीं दिखते हैं हमें, ठीक है। ये दो कोटिशियन लड़कियां हैं, बर्ड के साथ खेल रही हैं, ठीक है। ये जो पीछे लैंडस्केप देखिए ना, पाम ट्रीज, पाम ट्रीज आपको ट्रॉपिक जो कोस्टल रीजन है वहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन नीचे जो ये, ये जो कारपेट पर डिजाइन है ये फारसी एलिमेंट है, बट ये ड्रेसेस जो हैं ये इंडियन ड्रेसेस है। ये देखिए लॉन्ग ब्रेडेड पिग टेल्स और साथ में जो है वो परांदे बांधे हुए हैं पीछे, राइट। ये ब्लाउजेज जो है वो आपको नॉर्थ इंडिया के देखने को मिलेंगे, right. So this is Hyderabadi school, ये हैदराबादी स्कूल के जो है वो एलिमेंट्स हैं। नेक्स्ट देखते हैं तंजौर स्कूल। अब ये तंजौर जो है वो फार साउथ है, है ना, और तंजौर स्कूल में डेफिनेटली आपको जो है वो रेमिनेंट ऑफ विजयनगर यानी कि नायका स्कूल के एलिमेंट देखने को मिलेंगे, right. These are one of the most popular forms of classical South Indian painting. It is native art of Thanjavur, also known as Tanjore city of Tamil Nadu. So city of Tamil Nadu चोलों के समय से है ना, तंजावुर को तो हम जानते हैं चोलों की कैपिटल रही है, तो बहुत पुरानी टाइप ऑफ आर्ट है ये, right. The dense composition, surface richness and vibrant colours of Indian तंजावुर पेंटिंग्स इंडियन, अच्छा यहाँ पर कंटिन्यू है, Thanjavur painting distinguish them from other type of painting. So ये है देखिए तंजावुर पेंटिंग्स, ठीक है। तो साफ साफ जो है वो आपको इंडियन माइथोलॉजी की स्टोरीज या मतलब जो हिंदू एपिक्स हैं, रामायणा, तो ये रामायणा ही है बेसिकली, हनुमान के ऊपर राम बैठ के जो है वो रावण से लड़ रहे हैं, राइट, बट मिनिएचर स्टाइल में है ये। उसके अलावा ये तिरुपति की पेंटिंग है, देख पा रहे हैं आप, राइट। ये राधा कृष्ण की पेंटिंग है, है ना। तो ये बनाई का कैसे बनाई जाती है? Since Tanjore paintings are mainly done on solid wood planks, ध्यान रखेंगे ये सॉलिड वुड प्लैंक्स के ऊपर बनाई गई है पेंटिंग है, ठीक है, सॉलिड वुड प्लैंक्स के ऊपर। They are locally known as palagai padam, palagai meaning wooden and plank and padam meaning picture. So palagai wooden plank और उसके ऊपर पदम यानी कि picture. Making of Tanjore painting कैसे बनती है? Of the numerous steps involved in making of Tanjore painting, the first involves drawing preliminary sketch. तो सबसे पहले तो बेस पर स्केच बनाया जाता है, फिर उसके ऊपर कलर कर, मतलब बेसिक तरीका है बिल्कुल, है ना। The base is made up of cloth which is pasted over a wooden base. The second step consists of mixing chalk powder or zinc oxide and water soluble adhesive and applying it on the base. Thereafter the drawing is made and ornamented with cut glass, pearls and even semi precious stones. So देखिएगा, ये देख रहे हैं आप, ये सेमी प्रीशियस स्टोन्स गोल्ड से जो है वो और ग्लास से जो है वो इसको डेकोरेट किया गया है, राइट। लकड़ी के ऊपर पहले कॉटन कपड़ा लगाया, फिर उसके ऊपर चौक, चॉक पाउडर या जिंक ऑक्साइड की एक लेयर चढ़ाई, फिर उसके ऊपर पेंट किया है, है ना। आपको कुछ याद आया इस तरह लेयर बनाकर पेंटिंग करना? लाइम की प्लास्टर लगाकर पेंटिंग किसमें की जाती थी, है ना, फ्रेस्कोज और टेम्परा, पिछले टॉपिक में मैंने आपको बताया था म्यूरल्स में। लेसेस और थ्रेड्स, थ्रेड्स में भी use to decorate the painting. To further augment the effect, wafer thin sheets of gold are pasted in relief on some of the parts of painting while other parts are painted in bright colors, right? So देख रहे हैं आप, ये गोल्ड लगाया हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। सो काफी डिटेल में ये पेंटिंग बनी हुई है। इसमें भी जो है वो काफी, मतलब ये तो पुरानी हो गई है इसलिए वाइब्रेंट नहीं लग रहे हैं आपको कलर्स, लेकिन जब ये नई रही होगी तो बहुत वाइब्रेंट कलर रहे होंगे, ठीक है। सो यहां पर आज हमारा Miniature Painting होता है खत्म। सो Miniature Painting में हमने कॉन्सेप्ट देखो, कॉन्सेप्ट पर अभी मैंने जोर नहीं दिया ज्यादा, मैं क्लियरली बताता हूं आपको, क्योंकि कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत गहरे हैं। जी एस वन में जाएंगे हम, वहां पर कवर करेंगे। आज जो है वो बहुत सारे फैक्ट्स निकल कर आए, कहां कहां पर Miniature Painting, ठीक है। सो पाल स्कूल से लेकर मुगल स्कूल से लेकर डेक्कनी स्कूल से लेकर हैदराबाद के स्कूल से लेकर तंजावर स्कूल तक, ठीक है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में जो है वो उड़ीसा के राजपूतों के पहाड़ी स्टाइल ऑफ Miniature Painting वो सब कवर करेंगे। इन सभी सेशन की पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेगी? मेरे Telegram Channel CHAUHANSIR HISTORY। 10% का डिस्काउंट चाहिए आप लोगों को तो आप क्या करेंगे, मेरा कोड यूज़ करेंगे जब भी आप Subscription ले रहे होंगे, राइट। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिएगा, करवाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इन वीडियोस को अगर आपको फायदा हो रहा है इन वीडियो से तो, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, have a nice day.